स्टूडेंट्स, अब जो हम चैप्टर, अ, 5 डिस्कस कर रहे हैं अपना क्लास 7th का lines and angles, उसमें हमें पार्ट 5 डिस्कस करना है जिसमें हमारी थर्ड एक्सरसाइज रहेगी। अगर आपने पार्ट 4 नहीं देखा है तो पहले उसको ध्यान से देख लीजिए। पार्ट 4 में मैंने आपको ट्रांसवर्सल, पैरेलल Lines और उससे रिलेटेड Angles के बारे में बताया है। तो this exercise is based upon part 4, okay, जो इस पार्ट का इंट्रोडक्शन है। तो let us start this exercise, exercise number 3। देखिए हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें यहाँ पर आपको एक फिगर दिया गया है, है ना, दिस इज माय फिगर। इसमें हमने वही चीज़ ली हुई है कि मेरे पास दो पैरेलल Lines हैं and we have a transversal. अभी यहाँ पर तो हमें सिर्फ पेयर बताना है, तो अगर मैं ये भी नहीं बोलता कि ये पैरेलल Lines हैं, even then it is okay. ये ट्रांसवर्सल है, N and M are the lines and T is my transversal. तो आपको क्या बताना है, आप अपने आप लिखिए अगर आपने पार्ट समझा अच्छे से। The pairs of corresponding angles, तो मेरे पास कौन-कौन से Angles हैं जो कि कॉरस्पॉन्डिंग हैं। अभी हमें सिर्फ पेयर बताना है, तो इक्वल टू मत लिखिएगा कि क्वेश्चन में ये मेंशन नहीं है कि ये मेरी पैरेलल Lines हैं, तो मैं उसको कंसिडर नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। आपको सिर्फ कॉरस्पॉन्डिंग Angles का पेयर बताना है। तो कौन-कौन से हैं मेरे कॉरस्पॉन्डिंग? 5 एंड 6, आप ऐसे स्टार्ट कर सकते हैं। Angle 5 and 6 first pair, then you can say angle 3 and 4 second pair, ठीक है, 5 6 3 4। Then I can say angle 7 and 8, 7 and 8, 1 and 2, angle 1 and 2। ये हो गए हमारे कॉरस्पॉन्डिंग Angles, ठीक है। नाउ आपको बताना है pair of alternate interior angles, second part में लाइन के अंदर की तरफ ऑल्टरनेट एंगल ये है हमारे 3 8 1 6। तो आप क्या लिखेंगे पेयर में? 3 and 8, these are my alternate interior. Then I have 1 and 6, angle 1 and 6, ठीक है, 3 एंड 8 है, 1 एंड 6 है, these are my alternate interior angles. Next आप ले सकते हैं थर्ड पार्ट के लिए, एक बार ये नोट कर लीजिए, मैं इसको रब कर दूंगा, देन हम आराम से समझ सकते हैं फिर से, ठीक है। कभी भी आपको नीड हो वीडियो को पॉज करके उसको एक बार नोट करिए। Then I have Pairs of interior angles on the same side of the transversal. ये मेरी ट्रांसवर्सल है, लेकिन हमें यहाँ पर इंटीरियर एंगल बोला है सिर्फ, ये ध्यान से देखिएगा। अदरवाइज मैं पेयर ऑफ एक्सटीरियर एंगल भी बोल सकता हूँ, या मोस्टली हमारी डीलिंग जो होती है वो इंटीरियर एंगल से होती है। तो pairs of interior angles on the same side of the transversal, this is my transversal and 3 and 6, these are my interior angles on the same side of the transversal. ये ट्रांसवर्सल है ना बेटा मेरी, इसकी सेम साइड पर। नेक्स्ट आप लेंगे एंगल 1 एंड 8। उसके बाद फोर्थ पार्ट देखिए, the vertically opposite angles. Where do we have vertically opposite angles? 5, 1, 3, 7. These are my vertically opposite angles. Angle 1 and 5, okay, angle 3 and 7. Vertically opposite है, लेकिन सिर्फ यहाँ पर नहीं है, हमारे पास वर्टिकली अपोजिट यहाँ पर भी है। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर? Angle 2 and 6 and then 4 and 8. Although I know vertically opposite angles हमारे इक्वल होते हैं, but still I am not writing that because ऐसा पूछा नहीं है, हमें सिर्फ ये बताया है कि आपने आइडेंटिफाई करना है वर्टिकली अपोजिट Angles को, तो मैंने आइडेंटिफाई कर दिया। आइडेंटिफिकेशन बहुत ज़रूरी है क्योंकि उसके बेस पर आप क्वेश्चन में अननोन वैल्यू भी निकाल सकते हैं, जैसा कि अभी हम देखने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर 1 था हमारा, now we have question number 2। अभी जैसा मैंने आपको बताया था, इस फिगर में P और Q पैरेलल है हमारे पास, ठीक है, P and Q lines are parallel. Find the unknown angles. अब आपको यहां पर वही चीज ऑब्जर्व करनी है कि अगर P and Q पैरेलल है, मुझे दिया हुआ है, तो यू कैन सी कि दिस इज माई ट्रांसवर्सल। अगर P and Q lines are parallel and this is my transversal, तो अब आप देखिए ध्यान से कि कौन से दो Angles मेरे इक्वल हैं, कौन से एंगल मेरे कॉरस्पॉन्डिंग हैं और उसके बेस पर कौन से दो एंगल मेरे इक्वल हैं। तो मुझे सब फाइंड आउट करना है, बट विद प्रॉपर्टी करने हैं आपको, ये ध्यान रखिएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये पैरेलल Lines हैं, कंफ्यूज नहीं होना, ध्यान से समझना। 125 डिग्री एंड एंगल डी है ना, 125 degree and angle D, they are corresponding angles. अगर मैं आपको ऐसे बना के दिखाऊं तो हो सकता है आपको ज़्यादा क्लियर लगे, लेकिन अभी जैसे हमें फिगर दी हुई है हम उसी के अकॉर्डिंग बना रहे हैं। 125 डिग्री की पोजीशन मेरी ये है, देखिए ये दोनों पैरेलल Lines हैं, ये मेरी ट्रांसवर्सल है, ट्रांसवर्सल के टॉप पे लेफ्ट कॉर्नर है ना, and this is my angle D, इसकी पोजीशन ये है।
आपको पता है कि ये दोनों हमारे कॉरस्पॉन्डिंग Angles हैं। हालांकि ये मैंने ऐसे ही बनाया है तो आपको इसी से निकालना है, है ना। I was just trying to show you कि डायग्राम आप ऐसे भी देख सकते हो। तो I can say, क्या बोलेंगे हम, angle D is equal to 125 degree. Reason आप क्या देंगे, I will say corresponding angles. Okay, D हमारा 125 डिग्री हो गया कॉरस्पॉन्डिंग Angles. अब अगर आपके पास डी आ गया तो it is very easy to find out other angles, है ना। बट स्टिल अगर आप एफ निकालना चाहें तो आप, आप एफ कैसे निकालेंगे? Still we have one more procedure. अगर मुझे एफ निकालना है तो मैं को इंटीरियर भी यूज़ कर सकता हूँ डी के साथ, मैं लीनियर पेयर भी यूज़ कर सकता हूँ एफ के साथ, एफ के साथ 125, किसी भी तरह आप निकाल सकते हैं। तो सपोज मैंने अभी बोला आपको, क्योंकि हमें बात भी करनी है को इंटीरियर Angles की, है ना, तो I can say F plus D is equal to 180 degree. Supplementary होते हैं दोनों एंगल, ठीक है। तो आपको पता है कि डी कितना है, 125, तो what is the value of F, 180 minus 125, okay, that gives you 55 degree. Okay, तो यहाँ पर हमारा जो एंगल एफ है ये आ गया 55 डिग्री। डी हम निकाल चुके हैं पहले ही, that is 125, 125 degree. अब आपके लिए बाकी Angles निकालना बहुत आसान है। देखिए आपको पता है एफ मेरा 55 डिग्री है, तो ई क्या है एफ के वर्टिकली अपोजिट, तो I can say E is also 55 degree. Clear है आपको? E and F they are vertically opposite angles, तो I can say this is 55 degree, E is also 55 degree. So I am writing it over here, angle E is equal to F, vertically opposite angles. तो ये हमारे एंगल इतने निकल गए, आप इनको नोट कर लीजिए, E F D, है ना, बाकी Angles भी आप इजीली निकाल सकते हैं। देखिए ई जो एंगल है मेरा 55 डिग्री के इक्वल है, उसी के कॉरस्पॉन्डिंग ए है। अदरवाइज आप ए और डी को लीनियर पेयर से भी निकाल सकते हैं, you know that this is a straight line, है ना, so A and D forms a linear pair. Otherwise आप डायरेक्टली कह सकते हैं कि E is equal to A corresponding angles, angle A is equal to E है ना। I am not writing the reason over there. E is equal to A, so angle A is equal to 55 degree. अगर A 55 आ चुका है आपका, ठीक है, तो angle C is also 55, vertically opposite angle. Vertically opposite किसके? आप कह सकते हैं यहाँ पर angle A is equal to C, है ना। These are vertically opposite angles. Angle D and B, they are also vertically opposite, so I can say B is also 125 degree. तो बहुत इजी है, लेकिन अगर आपको कॉन्सेप्ट्स सारे अच्छे से याद होंगे तो आप ऐसा कोई भी क्वेश्चन इजीली कर दोगे बहुत जल्दी से। तो ये था स्टूडेंट्स हमारा क्वेश्चन नंबर 2। अब आपको कॉन्सेप्ट्स अच्छे से आते हैं, आप समझ चुके हैं, तो आप इजीली ये क्वेश्चंस कर सकते हैं, बहुत आसान है। Find the value of x if L is parallel to M. अब L और M हमारे पैरेलल हैं, ठीक है, तो आपको यहाँ पर क्या दिख रहा है कि ये एंगल 110 है और ये मेरा x है। और कई बार बच्चे जल्दी से गलती करते हैं, क्या वो ऐसे बोलेंगे कि ये ऑल्टरनेट इंटीरियर है। बेटा अगर मैं आपको दिखाऊं, यहाँ ध्यान से देखिएगा एक बार, ये वाला एंगल जिसको मैं यहाँ पर y ले रहा हूँ, x and y they are alternate interior. 110 and x alternate interior नहीं है, ये मेरा एक्सटीरियर एंगल है, ओके। तो आपका 110 and y it forms a linear pair. तो आप ऐसे भी निकाल सकते हैं और आप ऐसे भी कर सकते हैं इसको कि आपने ये 110 लिया हुआ है तो this angle is also 110। There are various ways, आप किसी भी तरह से निकालिए, ऐसा नहीं कि जो मैं प्रोसीजर आपको बता रहा हूँ आपको यही फॉलो करना है। आप ये वाला एंगल निकाल के भी बता सकते हैं, because this angle and this angle they will be corresponding. अगर आप y निकालते हैं तो y and x they are alternate interior, है ना। It is up to you, आप कैसे करते हैं वो मैटर नहीं करता, आंसर लेकिन आपका सेम आएगा। तो फॉर द टाइम बीइंग मैं ऐसे करता हूं, मैं यहां पर y ले रहा हूं, ओके। अब मुझे पता है y is equal to 110 because of ये फर्स्ट पार्ट का आंसर हम लिख रहे हैं, angle y is equal to 110 degree, vertically opposite angles. Figure आप यहां से देख रहे हैं, देखिए angle y is equal to 110 degree, vertically opposite angles. Then I am saying x and y का सम कितना है, x plus y is equal to 180 degree, है ना। Y आप सप्लीमेंट्री भी बोल सकते हैं, आप सम ऑफ को इंटीरियर Angles भी बोल सकते हैं, you can say anything. Okay, अब आपको y पता है 110 डिग्री है। ओके, तो what is the value of x? 180 minus 110, that gives you 70 degree. तो एंगल x आ गया मेरे पास कितना? एंगल x आ गया मेरे पास 70 डिग्री। आप अगर इसको निकालते लीनियर पेयर से तो ये 70 आता, ये दोनों अल्टरनेट इंटीरियर होते, है ना, बहुत इजी है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें भी आपको क्या निकालना है मैं रब कर देता हूं, एक बार आप इसको नोट कर लीजिएगा, ठीक है। अब हमने नेक्स्ट क्वेश्चन देखना है अपना, इसी क्वेश्चन का नेक्स्ट पार्ट। आपको यहां पर भी x निकालना है ना, find the value of x। तो आपने देखिए यहां पर क्या दिया मुझे, L is parallel to M and for this diagram we can say A is parallel to B, ठीक है। तो ये बहुत इजी है, यहां पर आपको क्या दिख रहा है देखिए बेटा, there is nothing to do in this. If this line and this line they are parallel and I am taking this as transversal, तो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल ये क्या है एक दूसरे के कॉरस्पॉन्डिंग Angles. तो आप सिंपली यहां पर बोल सकते हैं कि x and 100, ठीक है, they are corresponding angles. So I can say angle x is equal to 100 degree corresponding angles, ठीक है, क्लियर है बेटा। These two are corresponding angles, so that's why x is equal to 100 degree. तो स्टूडेंट्स अब हमारा इसमें लास्ट क्वेश्चन जो बचता है, let us see that question, question number 4। देखिए अभी हमें यहाँ पर क्या बोला हुआ है, हमें यहाँ पर Angles दिए हुए हैं and they are saying find out if L is parallel to M. This is L and this is M, है ना, this is L and this is M. देखिए यहाँ पर एक चीज़ और ऑब्जर्व करनी है आपने, मान लीजिए आप क्वेश्चन में कहीं गलती कर रहे हैं, आपको देख के पता चल रहा है कि L और M हमारे पैरेलल नहीं हैं, L and M they are not parallel to each other, ठीक है। लेकिन फिर भी हमें निकालना है, प्रूव करना है, in the given figure decide whether L is parallel to M. तो आप यहाँ देख सकते हैं ये जो एंगल है मेरे, है ना, these are my co interior angles. तो आपने क्या पढ़ा है, अगर को इंटीरियर Angles का सम 180 डिग्री होता है तो क्या होंगे वो, ठीक है, L is parallel to M होगा। आप देख सकते हैं ऐड करके, I can say 126 plus 44 हमारे पास क्या आया, 180 डिग्री। तो आपको पता चल गया कि को इंटीरियर एंगल का सम 180 डिग्री है। It means these angles are supplementary, है ना। और you can say angles on the same side of the transversal, interior angles on the same side of the transversal, they are okay supplementary. So these lines are parallel, L is parallel to M. Now for the second case, यहां पर हम क्या बोलेंगे, L and M are two lines, N is my transversal. Okay, तो भी मैं इसमें कोई प्रॉपर्टी नहीं लगाऊंगा, हमें ये बताना है कि क्या ये ट्रांसवर्सल, क्या ये Lines L और M एक दूसरे के पैरेलल हैं। अब बिकॉज ये मुझे पता लगाना है, लेकिन आपको ये पता है कि ये 75 डिग्री है तो ये भी 75 डिग्री होगा, डेफिनेटली होगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल तो लगेगा ना। तो आप बोलेंगे कि 75 डिग्री है, ये 75 डिग्री है, this are vertically opposite angles, ठीक है। बट 75 प्लस 75 ये मेरे को इंटीरियर Angles है, angles on the same side of the transversal. अगर आप इनको ऐड करते हैं so what you get, we get 150 degree. Okay, 75 plus 75 is 150 degree, this is 150 degree. 75 plus 75 150 degree. तो आपने देखा कि को इंटीरियर एंगल का सम 180 डिग्री नहीं आ रहा है, तो I will say L is not parallel to M, L is not parallel to M and here L is parallel to M. अब पैरेलल टू को आप ऐसे लिख सकते हैं। तो बेटा ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का। ओके, एक चीज़ याद रखिएगा कि Lines and Angles जो ये चैप्टर है ये आपका बेस बनाता है सेवेंथ क्लास में, जैसा मैंने आपको पहले भी बोला है। इसमें हमारे पास टाइप्स ऑफ Angles जो आपने डिफरेंट टाइप्स के पढ़े हैं उनको बहुत ध्यान से समझिए, रिवाइज करिए, extra books, extra worksheets, extra assignments use करके कॉन्सेप्ट जो मैंने आपको दिया है ये आपका अप्लाई करके आप कोई भी क्वेश्चन कर सकते हो। ओके स्टूडेंट्स, थैंक यू।